Hello good morning student I hope कि ठीक हो बेटा। आज हम क्लास फ़र्स्ट की स्टडी करने जा रहे हैं। सब्जेक्ट हमारा मैथ्स है वीडियो नंबर हमारी फ़र्स्ट है और चैप्टर नंबर जो हमारा है सेकंड है। ओके स्टूडेंट तो चैप्टर नंबर सेकंड की वीडियो नंबर फ़र्स्ट है। तो स्टार्ट करते हैं chapter number second. Chapter number जो सेकंड जो है वो है ऑर्डिनल नंबर, ठीक है? तो जैसे यहाँ पे दिखला रखा है ना, यहाँ पे पोजीशन दिखला रखी है fifth, fourth, third, second and first. ठीक है स्टूडेंट तो ऐसे ही आपको इससे रिलेटेड नीचे क्वेश्चन दे रखे हैं जो आप खुद से सॉल्व करोगे। ठीक है तो मैं आपको बता देती हूँ, वैसे ही वैसे आपको करने हैं, ठीक है? कि ऑर्डिनल नंबर मतलब कि पोजीशन पे कैसे आया जाता है, फोर्थ पोजीशन पे, फिफ्थ पोजीशन पे ऐसे दे रखा है, ठीक है? तो क्वेश्चन है आपका एरोप्लेन रेस, यहाँ पे एरोप्लेन की रेस हुई है, हर एरोप्लेन में टू टू क्या है, चिल्ड्रन है, ठीक है। तो इसमें शो करा गया है कि फ़र्स्ट पोजीशन पे कौन आया है, सेकंड पे कौन आया है। तो नीचे क्वेश्चन दे रखा है इससे रिलेटेड, ठीक है। तो देखो कौन कौन सी रेस वाले एरोप्लेन है, ए जी बी आई एच, इनको नाम दिया गया है, ठीक है स्टूडेंट। तो क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट जो दे रखा है आपको, which aeroplane come second, second position पे कौन आया है, G. Which aeroplane come third, third position पे कौन आया है, आई। और which aeroplane come come first, first पे कौन आया, ए। और which aeroplane come fifth, fifth position पे कौन सा एरोप्लेन आया है, एच आया है, ठीक है स्टूडेंट। तो ये आपको एग्जांपल में लिख के दे रखा है जी, मैंने बाकी के क्वेश्चन का आंसर मैंने आपको बता दिया है, सिर्फ आपको क्या करना है, इसमें मेंशन करना है, लिखना है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है इससे आगे का, इससे आगे क्वेश्चन दे रखा है, अपन नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, फर्स्ट दे रखा है फिल इन द ब्लैंक्स, क्या है, फिल इन द ब्लैंक्स. इसमें शो कर रखा है in writing numbers one two three four five six. इसमें एक तरफ डिजिट दे रखी है तो दूसरी तरफ आपको क्या करना है, इंग्लिश के अल्फ़ाबेट में लिखना है, और दूसरी तरफ आपको नंबर्स दे रखे हैं, वहाँ पे क्या लिखना है आपको, वहाँ पे भी क्या करना है, स्पेलिंग ही लिखनी है। तो यहाँ पे क्या लिख रखा है, फोर्थ कम, तो फोर्थ की स्पेलिंग लिख रखी है, टू कम्स तो टू की स्पेलिंग लिखोगे, टू की मतलब कि सेकंड की, ठीक है स्टूडेंट, सेकंड की। अब नीचे आपको दे रखा है write the position of the turtle in the race, ठीक है। यहाँ पर टर्टल की रेस हुई है, मतलब कि कछुए की रेस हुई है, नीचे ये रेस खत्म हुई है, फिनिश, तो सेक पोजीशन, पोजीशन वाइज कौन किस पोजीशन पे आया वो आपको मेंशन करना है। नीचे दे रखा है red turtle, blue turtle, green turtle, orange turtle, yellow turtle and purple turtle. ये आपको टर्टल दे रखे, मतलब कछुए दे रखे, जिसकी जिसकी कौन सी रेस पे कौन सी पोजीशन ली है। तो फर्स्ट जो टर्टल था फर्स्ट पोजीशन पे था, तो ये रहा फर्स्ट। ब्लू टर्टल था सेकंड पोजीशन पे, ये रहा। थर्ड, थर्ड पे था ग्रीन टर्टल है थर्ड पे, वो ऑरेंज टर्टल फोर्थ पोजीशन पे, ऑरेंज कहाँ पे है, ये रहा, one two three four, fourth position पे कौन सा टर्टल है, ऑरेंज टर्टल है। ओके स्टूडेंट, तो फिफ्थ पोजीशन पे जो है येलो टर्टल है और सिक्स पोजीशन पर पर्पल टर्टल है। ओके स्टूडेंट, तो ये टर्टल की रेस हुई थी, उसमें फर्स्ट पोजीशन पे कौन सा टर्टल था, रेड टर्टल था। ओके स्टूडेंट तो आज की क्लास यहीं फिनिश होती है। जितना भी वर्क मैंने आपको करने के लिए दिया है, आपको अपनी बुक में नीट एंड क्लीन करना है। ओके स्टूडेंट किसी भी क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम होती है तो आपको पता है ना क्या करना है, आप कॉल करके पूछ सकते हो मैम से। ठीक है स्टूडेंट आज की क्लास यहीं ओवर होती है। Okay student.